सल्मान की एप्सेंस में कैसे होगा एविक्षन क्या इस हफते कोई नहीं होगा बेघर टीवी रियालिटी शो बिग बॉस के घर में वीकेंड का वार के दोरान सल्मान खान की गैर मौजूदगी चर्चा का विशे बनी हुई है ऐसे में दर्शक ये जानना चाहते हैं कि सल्मान खान की एप्सेंस में आखिर एविक्षन कैसे होगा और कौन होने वाला है इस हफते बेघर आपको बता दे कि खबर के मताबिक यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि इस हफते वीकेंड का वार की शूटिंग के लिए शो के होस्ट सल्मान खान अनवेलेबल थे बिजी सेड्यूलिंग और अर्लियर कमिट्मेंट के चलते उनके बिना ही वीकेंड का वार का एपिशोड सूट किया गया अब शो के होस्ट सल्मान खान के बिना एविक्षन कैसे होगा यह सवाल सब के मन में उठ रहा है तो आपको बता दें कि इसी सीजन में शुरुआती हफ़तों के दोरान एक वीकेंड का वार में एविक्षन नहीं दिखाया गया था जबकि अगले दिन यानि सोमवार को घर के एक सदस्य एलिमिनेट हुए थे तो आपको बता दें कि उसी तरह बिना सलमान की मौजूदगीर के एविक्षन दिखाया जा सकता है ऐसे में देखना यह होगा कि बिग बॉस के घर से इस हफते इलिमिनेशन की प्रक्रिया को कैसे अंजाम दिया जाता है और रही बात कौन हो सकता है घर से बेघर तो आपको बता दें कि वोटिंग ट्रेंड्स के आधार पर सुनाली फोगाट और निकी तंबोली ऐसे दो सदसे हैं जो नॉमिनेटेड लिस्ट में डेंजर जोन में दिखाई दे रहे हैं वहीं दूसरी तरफ खबर ये भी है कि इस हफ़ते सलमान के बिना एविक्शन को टाला जा सकता है यानि निकी और सुनाली को घर में एक और हफ़ता रहने का मौका मिल सकता है इन सभी खबरों में कितनी सचाई है ये अफकमिंग एपिसोड में पता चल जाएगा विक बॉसर जुड़ी इसी तरह की खबरे लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं